पती से बेवफाई के आरोब लगने के बाद सुर्खियों में आई SGM जोती मौरिया पर अब गाना भी बन गया है कुछी दिनों में ये खबर हर किसी के जुबान पर है SGM जोती मौरिया की आजकल हर कोई चर्चा कर रहा है उनके पती ने उन पर बेवफाई के आरोब लगा कर WhatsApp चैट वाइरल क्या की हर तरफ हंगामा मच गया हर कोई उनके बारे में ही बात करने लगा और अब तो एक कदम और आगे बढ़ते वे उनके उपर गाना भी बन गया है यकीन मानिए इतने कम समय में गाना मार्केट में उतार देना भी एक रिकॉर्ड है लोग सोचते उससे पहले ही फटा फट लिरिक्स भी लिख गए म्यूजिक भी बन गया और गाना गा के गाना रिलीज भी कर दिया गया और अब बारी है इस गाने के भी वाइरल होने की क्योंकि सोशल मीडिया पर तो SDM जोती मौरिया के खबर ने आग ही लगा दी है और सोशल मीडिया की ताकत तो आप जानते ही है उनके पती ने भी इसी ताकत का सहरा लिया और जोती मौरिया के चैट सोशल मीडिया पर वैरिल कर दी और कुछी दिन के अंदर ये खबर पुरे देश के लोगों तक पहुँच गई एक बार सुनिये कि आखिर जोती मौरिया के पती आलोक मौरिया ने उन पर क्या आरोप लगाये थे यहां तक कि मेरी पत्नी सर मेरी जान लेना चाहती है मुझे सर्फ फोन करके कहीं है कि यहां सब रुकवाद हो ने तो तुम्हाई जान चली जाएगी सर उसके पीछे सर उनका भाई सचिन मौरिया मेरी पीछे लगा हुआ मेरे घर के आगे पीछे रहता है बंदूग लेके आलोप मौरिया के आरोप लगाने के बाद चैट वाइरल क्या हुई सोशल मीडिया पर बहश चुर गई कोई SDM जोती मौरिया के पक्षमकडा दिखा तो कोई आलोप मौरिया से सहनुभूत दिखाने लगा लेकिन इसी बीच जोती मौरिया भी मीडिया के सामने आई और अपने उपर लगे आरोपों पर सफाई दी साथ ही अपने पती पर भी कई आरोप जड़ दिये मुतादमा भी दायर किया गया है और उसकी विवेशना भी चप्री पर उसी पेश बंदी में मुतमाल तरह क्या पती पत्नी के बीच का ये विवाद नैशनल मुद्दा बन गया अब चाय